हे गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं EasyFi के dual farming के बारे में और साथ ही साथ हम टेक्निकल Analysis करने वाले हैं EASY token के बारे में कि अभी क्या पॉसिबिलिटी बनती है। साथ ही साथ हम न्यू अपडेट की भी बात करेंगे EasyFi की, तो बने रहना इस वीडियो के साथ में। अभी तक आपने हमें फॉलो नहीं किया तो डेफिनेटली कर लो, जिससे कि आपको रेगुलरली क्रिप्टो करेंसी की अपडेट इस चैनल पर मिलती रहे। तो सबसे पहले अगर आपको नहीं पता कि EasyFi क्या है तो आपको और बता दूं कि EasyFi ये लायर टू डिसेंट्रलाइज प्रोटोकॉल है, लेंडिंग प्रोटोकॉल है, जहां पर आपको बहुत सारी यूनिक चीज़ें मिलती है जो कि टोटली डिसेंट्रलाइज वे में मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको मैंने प्रोजेक्ट के बारे में बहुत सारे ऑलरेडी videos बनाए हुए हैं, जहाँ से जब मैंने स्टार्टिंग से ही इनके साथ में ज्वाइन हुआ तब से दो डॉलर था प्राइस, उसके बाद में बारह डॉलर तक भी गया है प्राइस और काफ़ी अच्छा मूवमेंट होता प्राइस के अंदर। तो आप डेफिनेटली EASY token के अंदर ट्रेड भी कर सकते हैं। Binance exchange तक में ये लिस्टेड है और काफ़ी बड़े बड़े एक्सचेंजेस पे भी ये ऑलरेडी लिस्टेड है। तो यहाँ पर हम EasyFi के dual farming की बात करें तो यहाँ पर dual farming ऑलरेडी लाइव हो चुका है, जहाँ पर आपको आने वाले टाइम के अंदर बहुत सारे और भी टोकन्स के अंदर आप dual farming कर सकते हैं और वहाँ से आप सिर्फ और सिर्फ होल्ड करके आपके जो EASY token है उनको होल्ड करके यहाँ से बहुत सारे अदर टोकन भी रिवार्ड के रूप में पा सकते हैं। यहाँ पर हम बात करें मैटिक की, तो अभी मैटिक यहाँ पे लाइव है। मैटिक का dual farming अभी लाइव है, जहाँ पर आप मैटिक के अंदर आप EASY token होल्ड करके मैटिक अर्न कर सकते हैं। जो कि यहाँ पे जो डेली सप्लाई है, मतलब आपको डेली सेशन के अंदर जितने भी होल्डर्स होल्ड करते हैं उनके बीच में यहाँ पे 83,000 टोकन यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। जितने भी यहाँ पर होल्डर्स हैं उनके बीच में जितने भी लोगों ने यहाँ पर डिपॉजिट कर रखा है dual farming में। ये जो साइकिल है ये चलेगी साठ दिन तक। साठ दिन के बाद में यहाँ पर एक न्यू टोकन और ऐड हो जाएगा, जहाँ पर आप जाके और भी टोकन्स यहाँ पे स्टेक अर्निंग कर सकते हैं। अभी यहाँ पे स्टार्टिंग टाइम है तेईस ग्यारह से स्टार्ट हो चुका है। आपको किस तरह से करना, सिंपल से आपको मेटामास्क कनेक्ट कर देना है। यहाँ पर मेटामास्क कनेक्ट हो गया, उसके बाद में यहाँ पर जाना है आपको डिपॉजिट पे। डिपॉजिट पे जाके यहाँ पे अप्रूव करना है आपको। अप्रूव करेंगे, मेटामास्क पे नोटिफिकेशन जाएगा, यहाँ से आपको अप्रूव कर देना है। उसके बाद में आपको जो ट्रांजेक्शन है आपके मेटिक होंगे आपके जो वैलेट में, उसमें से आपको कितना डिपॉजिट करना वो डालना है। डालने के बाद आपका मेटिक यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में जो भी आगे के फंक्शंस आते हैं उसको आप कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर कुछ जो टोकन है, EASY token है, उसको स्टेक करके भी बताने वाला हूं, जिससे कि आप और इजी तरीके से समझ पाएंगे, क्योंकि एक लॉन्ग विजन प्रोजेक्ट है जहां पर आपको बहुत सारे और भी आते रहेंगे इस टाइप्स के प्रोग्राम dual farming के, तो वहां पे भी आप एडवांटेज ले सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर डेफिनेटली मैं आपको अपनी आर भी शेयर करूंगा कि मुझे कितना यहाँ से अर्निंग हो रही है, डेली कितनी यहाँ से मैटिक की अर्निंग हो रही है, या फिर जो भी टोकन्स यहाँ पे लिस्टेड होंगे। यहाँ पे आप स्टेकिंग भी कर सकते हैं, लैंडिंग भी कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे आपको यूनिक एक इंटरफेस नज़र आ जाता है।
ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं जो कि कल एक अपडेट आया था जहां पर EASYFI का यहाँ पे जो एक वोलेटाइल असेस्ट मार्केट ऐड कर रहे हैं, जो कि एक फाइनल टेस्टिंग चल रही है, जिस न्यूज़ की वजह से भी प्राइस के अंदर काफ़ी अच्छा मूवमेंट आ रहा है, जो अभी अभी टेस्टिंग फेज में है और ऑलमोस्ट रेडी है आने के लिए, जिसमें कि आपको इस तरह का एक इंटरफेस नज़र आएगा जहां पर आप बहुत सारे जो इनके जो रिस्क असेस्ट मैनेजमेंट है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से आपको इस तरह का टूल आएगा जहाँ पर आपको बहुत सारे यूनिक चीज़ें भी मिलने वाली है। इसके बारे में भी ये एक बार रिलीज हो जाएगा फंक्शंस, तो मैं आपको यहाँ पे लाइव भी आपके सामने बताऊंगा कि आप किस तरह से इसका यूज कर सकते हैं। अगर आप EasyFi बाय करना चाहते हैं या बाय करने की ऑलरेडी बाय कर रखा तो डेफिनेटली आप EasyFi के टेलीग्राम ट्विटर को फॉलो किया करो, क्योंकि इस न्यूज़ के बाद EasyFi के अंदर 20% के आसपास का पंप आया, तो न्यूज़ काफ़ी, ये एक लो कैप कॉइन है तो न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएशन रख दी है यहाँ पे। तो आप डेफिनेटली सिर्फ न्यूज़ पे मॉनिटर करके यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं, आप 20-30% ईजिली निकाल सकते हैं। तो डेफिनेटली आप न्यूज़ पे ध्यान रखो। Binance पे भी BTC का पेयर अभी ऐड नहीं हुआ है, USDT भी नहीं हुआ, इथेरियम के अंदर ही चल रहा है, तो अगर वो भी पेयर ऐड होते हैं तो उसमें भी काफ़ी अच्छा पंप आपको देखने को मिल सकता है। और भी जैसे वी वन ये अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है, तो रिलीज़ जैसे जैसे डेट नज़दीक आएगी तो डेफिनेटली इसमें भी कुछ प्राइस के अंदर इंक्रीज़ होगा। तो यहाँ पर हम टेक्निकल Analysis की भी बात करें तो टेक्निकली भी ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। ईएमए को पूरी तरह से यहाँ पे सपोर्ट करते हुए ये मेरा टारगेट होगा शॉर्ट टर्म के अंदर अराउंड मेरा नाइन डॉलर के आसपास का टारगेट है अभी के लिए। और अगर कोई भी फोर आवर या वन डे की क्लोजिंग नाइन डॉलर के ऊपर रहती है तो डेफिनेटली ऑल टाइम हाई को अचीव कर सकता है, ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक कर सकता है। यहाँ पर आपको एक रिटेस्ट भी देना होगा इसको, अगर बड़ा पंप करना तो यहाँ पर जाएगा और यहाँ पर अगर डेली क्लोजिंग होती है यहाँ तक पंप होगा, फिर थोड़ा सा डंप होकर यहाँ से अगर वापस से बेक हो गया तो यहाँ से आपको एक अच्छा खासा इसमें पंप देखने को मिल सकता है। बट फिलहाल के लिए अगर शॉर्ट टर्म देखें तो नाइन डॉलर तक का टारगेट हो सकता है। अगर BTC ज़्यादा वोलेटाइल नहीं हुआ, BTC डंप नहीं हुआ तो डेफिनेटली आपको नाइन डॉलर बिल्कुल ईजिली देखने को मिल सकता है। अगर आप अभी बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सेवन पॉइंट टू के आसपास का स्टॉप लॉस मस्ट यूज करना है, उसके बाद में आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। अगर आपके बाय किया हुआ तो नाइन डॉलर के आसपास का टारगेट सेट कर सकते हैं, डेफिनेटली आपको यहाँ पे टारगेट अचीव हो सकते हैं ईजीली, बट आपको स्टॉप लॉस भी ज़रूर से यूज़ करना है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि ट्रिपल सपोर्ट से यहाँ पे बाउंस बैक हुआ है तो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक हुआ, तो डेफिनेटली आपको ये नाइन डॉलर का भी टारगेट अचीव हो सकता है। But must use stop loss, अगर आपकी ट्रेड भी गलत चली जाती है तो पाँच डॉलर लॉस के अंदर आप यहाँ से आउट हो सकते हो। तो है ना, कोई भी ट्रेड लो तो स्टॉप लॉस का ज़रूर से यूज़ करें। बाकी आप जो भी इनकी न्यूज़ वगैरह आती है तो हमारा टेलीग्राम भी फॉलो कर सकते हैं, उसमें भी हम रेगुलरली अपडेट देते रहते हैं। Thank you so much.